चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्या है, इंटीग्रल का क्वेश्चन है, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। X square minus 1 upon x cube 2x power 4 minus 2x square plus 1। कभी भी याद रखिए इंटीग्रल के क्वेश्चन में p by q की फॉर्म हो तो q को अक्सर t मानते हैं, और देखिए ध्यान से भी देखिए तो सब उसी फॉर्मेट में है। और इंटीग्रल ऑफ रूट x होता है 2 रूट x, इसका मतलब पक्की बात है कि इसको t माना गया, पर जिस फॉर्मेट में लिखा वैसा फॉर्मेट बनाना चाहिए हमें पहले। इसका मतलब मैं इससे क्या कॉमन ले सकता हूं, देखिए ध्यान से, x square minus 1 तो अपनी जगह ठीक है, x power 4 निकाला तो एक्स क्यूब पहले x power 4 under root से निकलेगा तो एक्स स्क्वायर, तो ये होगा 2 minus 2 by x square plus 1 by x power 4, right. अब सुनिए ध्यान से, अगर मैं 2 minus 2 by x square plus 1 by x 4 को t मान लूं तो इसका डिफरेंशिएशन 0, इसका होगा 2 एक और ऊपर आ जाएगा और माइनस भी आएगा, यानी आप इसका डिफरेंशिएशन जब करेंगे तो आपको मिलेगा 4 by x cube minus 4 by x power 5 equal to d t by d x, या 1 upon x cube 1 upon x cube minus 1 upon x power 5 d x equal to लिख सकते हो dt by 4, right. अब इससे ये समझ में आता है ये एक्स पावर 5 है, डिवाइड कर दो तो ये हो जाएगा 1 upon x cube minus 1 upon x power 5 upon root of 2 minus 2 by x square plus 1 by x power 4। तो ये तो सीधा सीधा 1 by 4 d t by root t बन गया। रूट टी होता है 2 रूट टी, एक कैंसिल हो जाएगा 1 बाय 2 रूट टी। तो पहले देखिए 1 बाय 2 किसमें, इसमें 2 है नहीं है, इसमें 2 है छोड़ दीजिए, 1 बाय 2 और टी की जब वैल्यू डालेंगे तो सेम वैल्यू डाली तो आंसर आ गया लाइक this, right.